नमस्कार दोस्तों, आप सभी के स्टडी फॉर UPSC PCS में स्वागत है। Bihar special current का ये नेक्स्ट वीडियो होगा। इससे पहले के Bihar special के जितने भी करंट हैं वो सभी के सभी आपको एक ही प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। 70 Bpsc current MCQ ये नाम से प्लेलिस्ट होगा, जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। वैसे चैनल पर भी जाकर आप देख सकते हैं, वहाँ पर सभी के सभी MCQ आपको मिल जाएंगे। कई सारे स्टूडेंट फिर कमेंट करते हैं कि ये बुक कौन सा है ये बता दी। तो ये कॉस्मोस पब्लिकेशन का दिल्ली का जो बुक होता है Bihar special का वही है। आ, महेश बर्नवाल का है शायद, देख लेते हैं। देखिए कौन सा है ये। आ, इसी तरह का इसका कवर होगा, आप भी ले सकते हैं। Bihar special के लिए अभी जितने भी करंट अफेयर के बुक आए हैं उनमें से सबसे सही लगा है मुझे। इसमें अप्रैल 2024 तक का करंट जो है वो दिया हुआ है। Bihar special के करंट हम लोग कब तक करके जाएंगे, तो हम लोग करेंगे सितंबर तक का, लगभग अगस्त तक का तो करके ही जाएंगे एग्जामिनेशन में। तो जिससे आपका क्या होगा कि भाई कोई भी Bihar special का सवाल आए तो छूटे ना। 210 तक हमने कर लिया था, 220 तक, उसके आगे का MCQ आज करना है। इससे पहले के सभी के सभी वीडियो आपको एक ही जगह पर दिख जाएंगे। लेकिन है क्या कि Bihar special कैसे तैयार करना है, एक तो ये मैगजीन का MCQ हो गया, एक और कोई मैगजीन का MCQ आएगा ही, कोई ना कोई मैगजीन तो आएगा ही, अगस्त तक आ जाती है छमाही वाली, जिसमें जनवरी से लेकर और जून जुलाई तक के MCQ रहते हैं। तो ये दो मैगजीन, एक जिसमें अप्रैल तक का है, एक और आएगा एडुटेरिया का जाता है, उसके केवल MCQ हिस्से को अगर आप डिटेल में कवर कर लेते हैं दो तीन बार तो Bihar special आपका निश्चिंत हो जाएगा। कई सारे स्टूडेंट इस गलत फहमी में है कि पिछली बार Bihar special नहीं पूछा था तो इस बार भी नहीं पूछेगा। ये सब गेस मत कीजिए, अपने ही पैर पर कुल्हाड़ी मत मारिए, करके जाइए पूरा कुछ, जो भी आएगा वहाँ पर कर देंगे। नहीं पूछा अगर करके गए तो कोई नुकसान तो नहीं है, है ना। और करके गए अगर पूछ लिया तो फ़ायदा है। तो जिसमें आपका फ़ायदा है वो देखिए कि भाई करके तो जाना ही है, नहीं आएगा तो अपना कोई नुकसान नहीं, आ गया तो अपना कर ले जाएंगे। इस तरह से तैयारी करनी चाहिए। सिलेबस देखिए, पैटर्न मत गेस कीजिए, ओके। देखिए 221 नंबर सवाल से करेंगे हम लोग, और इसका PDF आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा। स्टडी फॉर UPSC PCS जो टेलीग्राम चैनल है उस पर आपको मिल जाएगा, ओके। देखिए पहला सवाल क्या है आज का कि बिहार मैथमेटिकल सोसाइटी और राज्य के किस विश्वविद्यालय की ओर से 4 से 6 नवंबर 2023 तक गणित विषय में exploring excellence in mathematical science विषय पर एक अंतर्राष्ट्रीय कॉन्फ्रेंस का आयोजन किया गया है। तो 221 का आंसर क्या हो जाएगा, और हम लोग कोई टेस्ट सीरीज नहीं लगा रहे हैं, सामने ही यहाँ पर आंसर लिखा होता है, 221 का आंसर हो जाएगा डी, यानी कि नालंदा ओपन विश्वविद्यालय में इसका आयोजन किया गया था। ध्यान में रखिएगा नवंबर का है, नवंबर 2023 का करंट है, तो इसलिए आपसे पूछा जा सकता है, तो इसको कृपया करके ध्यान में रखें। अगला सवाल कौन सा है कि बिहार सरकार द्वारा राज्य के कितने जिलों मिशन सुरक्षा के तहत 50 पुलिस कैंप बनाए जाएंगे? तो ये बनाया जाएगा 18 जिलों में, ओके। बिहार में कितने ज़िले हैं ये तो पता होगा ना आपको, नहीं पता है क्या? Bihar special की बुक दृष्टि आईएएस बिहार समग्र, और केबीसी नैनो बिहार समग्र, ये दोनों बुक अपने चैनल पर कंप्लीट करवाया हुआ है, कंप्लीट है। Geography, polity, Bihar special history, इन दोनों बुक से line by line with MCQ complete करवाया हुआ है। अगर आप जाकर उन प्लेलिस्ट को देखेंगे तो Bihar special आपका तैयार हो जाएगा, रिवाइज हो जाएगा पूरा। ज्योग्राफी भी, इकोनॉमी, पॉलिटी, बिहार का कल्चर, बिहार के हिस्ट्री, सब कुछ। अगर आप मटेरियल अवेलेबल अगर आप नहीं करते हैं तो आपकी जिम्मेदारी बनती है। अगला सवाल देखिए क्या है, पटना सहित राज्य के कितने स्मार्ट सिटी में यातायात सर्वे राज्य गृह विभाग करवाएगा? तो ये चार शहरों में करवाएगा। ये अच्छी सवाल नहीं है, इसको मत कीजिएगा याद। बिहार शरीफ, भागलपुर, मुजफ्फरपुर और पटना, ये चार जिले हो जाएंगे। देश के जाने माने शिक्षाविद संत कुमार चौधरी को London organisation of excellence award 2023 से सम्मानित किया गया। वे बिहार राज्य के किस जिले के निवासी हैं? वेरी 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 इंपॉर्टेंट सवाल। 224 का आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा बी, मधुबनी जिले के निवासी हैं कौन? तो संत कुमार चौधरी, और इनको London organisation of excellence award 2023 से सम्मानित किया गया है। अगला देखिए क्या है कि लंदन के लॉर्ड्स क्रिकेट मैदान में उन्हें कौशल विकास क्षेत्र में बेहतर काम के लिए अवार्ड दिया। लॉर्ड्स में उनको मैदान में अवार्ड दिया गया, आप समझ सकते हैं। राष्ट्रीय फैशन प्रौद्योगिकी संस्थान निफ्ट पटना में आयोजित कन्वर्ज 2023 का ओवरऑल चैंपियन कौन बना है? तो निफ्ट पटना ही चैंपियन रहा है, बी आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, इसमें सबसे ज़्यादा मेडल पटना ने जीता। सीआईएसएफ की पहली महिला निदेशक डीजी बनी नीना सिंह राज्य के किस जिले के रहने वाली है? सीआईएसएफ की पहली महिला निदेशक कौन बनी है? तो नीना सिंह बनी है। ये किस जिले के रहने वाली हैं? तो ये दरभंगा जिले के रहने वाली है नीना सिंह। सीआईएसएफ की पहली महिला महानिदेशक डी, डीजी बन गई हैं। सीआईएसएफ की डीजी, आप समझ रहे हैं। नीना सिंह राजस्थान कैडर की 1989 बैच की आईपीएस अधिकारी हैं, लेकिन इनका जन्म दरभंगा में हुआ था। बिहार राज्य में 24-25 में कितने प्रखंडों में खेल प्रशिक्षण केंद्र खोला जाएगा? तो 534 प्रखंडों में खोला जाएगा। इसका आंसर डी हो जाएगा। देखिए क्या है, उस समय के कला संस्कृति खेल मंत्री जितेंद्र कुमार राय ने ये जानकारी दी थी। अगला सवाल है आपका कि बिहार के किस जिले में देश का दूसरा सबसे बड़ा हड्डी से संबंधित समस्याओं के लिए अस्पताल निर्मित किया जा रहा है? वेरी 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 इंपॉर्टेंट, जिसको मैं वीवीआई बोलूँ उसको तो गारंटेड याद कर लीजिएगा कि पटना में निर्मित किया जा रहा है। 29 जून 2023 को बिहार की राजधानी पटना में राजवंशी नगर स्थित लोक नारायण जयप्रकाश नारायण हड्डी अस्पताल में लोकनायक जयप्रकाश नारायण हड्डी अस्पताल देश का दूसरा सबसे बड़ा हड्डी अस्पताल निर्माण शुरू हुआ है। इस अस्पताल में 400 बेड रोगियों हेतु उपलब्ध होंगे। 400 बेड का अस्पताल आप समझ रहे हैं, बहुत ही बड़ा अस्पताल होता है। ओके, जुलाई 2023 में इंडिया पॉजिटिव द्वारा बिहार यूथ कॉन्क्लेव 2023 का आयोजन कहाँ पर किया गया है? तो ये पटना में किया गया। ओके, किस नगर निगम के द्वारा स्वच्छता जागरूकता संस्कृति अभियान की शुरुआत की गई है? स्वच्छता जागरूकता सांस्कृतिक अभियान की शुरुआत की गई है कि पटना नगर निगम के द्वारा शुरू किया गया है। सबका एक ही सपना, स्वच्छ और सुंदर शहर बने हो, अपना आपका पटना सुरक्षित हो, भाई सुंदर हो, और क्या चाहिए, है ना। अगला सवाल देखिए क्या है कि बिहार निवासी अभिनेता संजय मिश्रा की किस लघु फिल्म को ऑस्कर के लिए नॉमिनेट किया गया है? मसान, गिद्ध, आंखों देखी या बद्ध। ये जो मूवियाँ आई हैं संजय मिश्रा को तो जानते ही होंगे, तो गिद्ध के लिए उनके ऑस्कर के लिए नॉमिनेट किया गया, बहुत ही बड़ी बात है, शानदार अभिनेता है ये। संजय मिश्रा को गिद्ध फिल्म के लिए एशिया इंटरनेशनल कॉम्पिटिटिव में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार मिला है और इस फिल्म का निर्देशन मनीष सैनी के द्वारा किया गया है। गिद्ध फिल्म निर्देशक अभिनेता, इनको ध्यान में रखिएगा। किस तिथि को पटना और रांची के मध्य वंदे भारत ट्रेन का नियमित परिचालन शुरू हुआ है? तो 28 जून 2023 को शुरू किया गया है। हाल ही में बिहार की किस महिला को अंतर्राष्ट्रीय युवा सम्मान से सम्मानित किया गया? डॉक्टर अमृता को किया गया। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, याद रखिएगा, पिछली बार पीटी के लिए आप पढ़ के गए थे ये। बिहार किस जिले में मिथिला महोत्सव का आयोजन हुआ है? तो मधुबनी जिले में हुआ है, मधुबनी जिले में हुआ है। नीति आयोग के द्वारा देश के अल्प विकसित 112 आकांक्षी जिलों की अप्रैल 2023 के लिए डेल्टा रैंकिंग जारी की गई। ओवरऑल रैंकिंग बिहार के किस जिले को दूसरा स्थान प्राप्त हुआ था? अप्रैल 23 में जारी किया गया था, तो ये आपको याद नहीं रखना, वैसे गया मैं इसका, गया का ओवरऑल रैंकिंग में दूसरा स्थान था, इसको याद नहीं रखना है। अगला है आपका चर्चित पुस्तक बिहार बढ़कर रहेगा, ये जरूर ध्यान में रखिएगा, नहीं पूछा अभी तक, पूछा जा सकता है। डॉक्टर जगन्नाथ मिश्रा का है ये, डॉक्टर जगन्नाथ मिश्रा बिहार बढ़कर रहेगा कि लेखक बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री जगन्नाथ मिश्रा हैं। उनके छियासीवें जन्म दिवस पर उनके द्वितीय पुत्र द्वारा यह पुस्तक नीतीश कुमार को सौंपी गई थी। कनाडा पैरा बैडमिंटन अंतर्राष्ट्रीय चैंपियनशिप 2023 में बिहार किस खिलाड़ी ने एकल स्पर्धा में रजत पदक जीता है? तो प्रमोद भगत ने ये पदक जीता है, ए आंसर हो जाएगा। पैरा बैडमिंटन दिव्यांगों का जो होता है। बिहार राज्य खेल प्राधिकरण द्वारा बिहार में कितनी जगहों पर खेल विज्ञान केंद्र खोले जाने की घोषणा की गई है? तो 5 जगहों पर खेल विज्ञान केंद्र खोला जाएगा, ए आंसर हो जाएगा इसका। अगला है कि बिहार के किस जिले में बेमौसम फल और सब्जी की खेती के लिए इजरायली तकनीक पर आधारित बिहार की पहली हाइड्रोपोनिक यूनिट की शुरुआत की गई है? इस तरह के सवाल काफ़ी ज़्यादा पूछे जाते हैं, वीवीआई कर लीजिएगा इसको। ये नालंदा जिले में खोला जा रहा है। हाइड्रोपोनिक यूनिट की शुरुआत की इजरायली तकनीक होती है जिसके द्वारा जिस चीज़ का मौसम नहीं है उस मौसम में भी उस फसल का उत्पादन किया जा सकता है। अगला है आपका, यहाँ देखिए क्या लिखा कि यहाँ बिना मिट्टी के पत्तेदार सब्जियों की खेती की शुरुआत की गई है। जल का सामान्य तौर पर उपयोग किया जाता है, बिना मिट्टी के फार्मिंग की जाती है इसमें। निम्स बिहार के किस विभाग द्वारा भव्य ऐप लॉन्च किया गया? भव्या ऐप लॉन्च किया गया है, तो ये किया गया है स्वास्थ्य विभाग के द्वारा। राज्य सरकार विभाग, राज्य सरकार के स्वास्थ्य विभाग द्वारा जारी किया गया भव्या ऐप में मरीजों के निबंधन से लेकर जांच, इलाज और मिलने वाली दवाओं सहित सभी हेल्थ फैसिलिटी संबंधी जानकारियां होंगी। मई 2023 में जारी की रिपोर्ट के अनुसार मनरेगा के तहत मजदूरों को रोजगार देने बिहार का कौन सा जिला प्रथम स्थान पर रहा है? तो जमुई जिला रहा है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ओके।
अगला आपका देखिए सवाल क्या है, इसी में देखिए क्या लिखा है कि अड़तीस जिलों में जमुई पहले स्थान पर रहा है। यह रिपोर्ट ग्रामीण विकास मंत्रालय के तहत में जारी किया गया है। जमुई जमुई को विभिन्न पहलुओं के लिए निर्धारण में सौ से छियासी दशमलव एक सात अंक प्राप्त हुआ। मुंगेर को पचासी और चौरासी दशमलव एक आठ अंकों के साथ तीसरे स्थान पर रहा है। तो ये ध्यान रखिएगा, ये ध्यान रखिएगा कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट को। और अगले पर चलते हैं। वैसे केवल आप जमुई को भी याद रखेंगे तो आपका एग्जाम में हो जाएगा, क्योंकि वही पूछा जाता है। बिहार के जल संसाधन मंत्री संजय झा ने बिहार में बाढ़ तथा सूखा के प्रभाव को कम करने के लिए आधुनिक तकनीक अपनाने हेतु कौन सा ऐप लॉन्च किया है? तो ये बेफिक्र ऐप को लॉन्च किया गया है। बेफिक्र ऐप किससे संबंधित है? बिहार और सूखा के प्रभाव करने के लिए आधुनिक तकनीक अपनाने से जुड़े हुए चीज़ें इस ऐप पर उपलब्ध करवाई जाएंगी। ओके, बिहार के किस जिले में भगवान बुद्ध की सबसे ऊंची प्रतिमा 108 फीट का निर्माण किया जा रहा है? तो नवादा जिले में किया जा रहा है, नवादा जिले में किया जा रहा है। बोधगया और राजगीर मार्ग के बीच नवादा जिले के हिसुआ में भगवान बुद्ध की सबसे ऊंची प्रतिमा बनाई जा रही है। इसे 2023 के अंत तक पर्यटकों के लिए खोलने का लक्ष्य निर्धारित किया गया है। बिहार में चौथे कृषि रोड मैप के संबंध निम्न से कौन सा कथन सही है? इसके अवधि 2023 से 2028 तक है। इसके तहत एक दशमलव छः दो लाख करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे। इसके तहत दलहन, तिलहन तथा मोटे अनाज के उत्पादन पर जोर दिया जाएगा। इसका आंसर हो जाएगा तीनों के तीनों सही है। ये चौथा कृषि रोड मैप बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपका पीटी और मेंस दोनों के लिए, तो कृपया करके इसको ध्यान में रखें। चौथा कृषि रोड मैप की अवधि कब से कब तक है? 2023 से 2028 तक है, अगले पाँच वर्षों के लिए। 2023 से शुरू हो गया है, 2028 तक लिए इसको बनाया गया है। कृषि रोड मैप है कौन सा? तो चौथा कृषि रोड मैप है। इससे पहले तीन और जारी हो चुके हैं। पहला कृषि रोड मैप कब जारी हुआ था ये आप मुझे बता दीजिएगा। ओके, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा भाई तीनों के तीनों यहाँ पर सही दिए हुए हैं। चौथे कृषि रोड मैप के तहत तिलहन, दलहन, मोटे अनाज, मसूर, चना, इन सबको जोड़ दिया गया है इसमें से। मुख्यमंत्री ने खरीफ अभियान 2023 के तहत किस जिले से 36 प्रचार रथों को रवाना किया? तो पटना से रवाना किया था उन्होंने, पटना में अपने कार्यालय से रवाना किया था उन्होंने। मुख्यमंत्री ने खरीफ अभियान के लिए 36 प्रचार रथों को हरी झंडी दिखाई, सभी जिलों के लिए रवाना किया। सभी जिले के लिए 36 कैसे हो जाएंगे भाई? एक दो वाहन कोई दो जिलों का कवर कर लेगा। मई 2023 में सेंट्रल बैंक डिजिटल करेंसी अपनाने वाला भारत का पहला नगर निगम पटना नगर निगम था। ये सवाल नहीं पूछा गया है, पूछा जा सकता है। डिजिटल करेंसी, डिजिटल ट्रांजैक्शन नहीं, करेंसी। अभी आप जो फ़ोन पे यूपीआई करते हैं डिजिटल ट्रांजैक्शन होता है। डिजिटल करेंसी का पायलट प्रोजेक्ट जो शुरू किया गया ना आरबीआई द्वारा, उसे पटना नगर निगम को भी शामिल किया गया था। ओके, राष्ट्रीय हरित प्राधिकरण ने बिहार की किस नदी को घड़ियाल वन्यजीव अभयारण्य बनाने और इको सेंसिटिव जोन घोषित करने का निर्देश दिया है? ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट हुआ आपका आज के वीडियो के लिए। इससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट सवाल नहीं है आज के वीडियो में, ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट हुआ आपके लिए। दो सौ सैंतालीस का आंसर क्या हो जाएगा? सोन नदी में बनाया जाएगा और ये अभी तक नहीं पूछा गया है तो ये आपसे ज़रूर पूछा जाएगा, आज पूछा जाए, एक साल बाद पूछा जाए। एनजीटी ने निर्देश दिया है कि भाई सोन नदी को घड़ियाल के संरक्षण के लिए बनाना चाहिए। सोन नदी को घड़ियाल के संरक्षण के लिए इसको संरक्षित क्षेत्र घोषित करना चाहिए। किसने दिया? एनजीटी ने सोन नदी के लिए बोला है। सोन नदी के लिए घड़ियाल अभयारण्य, कृपया करके इसको ध्यान में रखें, ये पूछा जाएगा आपसे, है ना।
डॉल्फिन के लिए कहाँ पर बनाया गया भाई? डॉल्फिन के लिए कहाँ पर? भागलपुर में बनाया गया है ना। उसी प्रकार से सोन नदी में किसके लिए बनाया जाएगा? तो घड़ियाल के लिए बनाया जाएगा। घड़ियाल के बारे में मैंने आपको पढ़ाया हुआ है। बिहार के पटना यूनिवर्सिटी के किस प्रोफेसर ने मिसेज इंडिया 2023 का खिताब जीता है? बताइए। डॉक्टर रोहिणी प्रोफेसर भी हैं और मिसेज इंडिया 2023 का खिताब भी जीत लिया। डॉक्टर मिसेज इंडिया 2023 का खिताब अपने नाम किया। 21 जुलाई 2023 को गोवा में उन्होंने ये जीता है। बिहार के किस व्यक्ति को ऑस्ट्रेलिया मेयर के पद पर नियुक्त किया गया? समीर पांडे को नियुक्त किया गया है। पंचायतों को टीबी मुक्त करने के उद्देश्य से 12 मई 2023 को पटना में टीबी मुक्त पंचायत अभियान की शुरुआत किसने की है? तो तेजस्वी यादव ने किया था। उस समय ये मंत्री थे, अब तो नहीं है बेचारे, उस समय स्वास्थ्य मंत्रालय संभाले हुए थे। हाल ही में बिहार के जिले के मखान अनुसंधान केंद्र को पुनः नेशनल रिसर्च सेंटर का दर्जा दिया गया है। दरभंगा का मखान रिसर्च सेंटर जो है, मखान अनुसंधान संस्थान, उसको नेशनल रिसर्च सेंटर का भारतीय रिसर्च सेंटर के स्तर का दर्जा दिया गया है। ये बहुत ही बड़ी बात है कि देश लेवल पर, नेशनल लेवल पर जो रिसर्च सेंटर होते हैं उसमें इसका नाम आया है। आईसीएआर ने Darbhanga Indian Council of Agriculture Research ने इसको ये मान्यता दी है, तो इसको जरूर ध्यान रखिएगा, वेरी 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 इंपॉर्टेंट। अगला सवाल है कि राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने सीआरपीएफ में तैनात बिहार के जमुई जिले के किस डिप्टी कमांडेंट को शौर्य चक्र से सम्मानित किया है? तो इनका नाम क्या है? तो विकी पांडे इनका नाम है। इनको शौर्य चक्र से सम्मानित किया गया। जमुई जिले के मलयपुर गांव के रहने वाले हैं डिप्टी कमांडेंट, इनको सम्मान दिया गया, शौर्य चक्र से सम्मानित किया गया है। और नक्सलियों के खिलाफ इन्होंने काफ़ी अच्छा किया था। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने किस जिले में स्थित सिमरिया धाम में सौंदर्यीकरण कार्य की आधारशिला रखी है? सिमरिया धाम तो गए होंगे, बेगूसराय में स्थित है सिमरिया धाम, गंगा नहाने के लिए लोग जाते हैं। इसका सौंदर्यीकरण करना भी चाहिए क्योंकि लोग काफ़ी बड़ी संख्या में जाते हैं, लेकिन यहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चर नाम का कुछ है ही नहीं। आप भूखे आ जाएंगे, खाने तक के कुछ नहीं मिलते यहाँ। तो ये हर की पौड़ी हरिद्वार में बहुत ही खूबसूरत सा घाट का निर्माण किया गया है। हरिद्वार में बहुत पहले किया गया था, उसी के तर्ज पर यहाँ पर भी बनाने की कोशिश कर रहे, बनाना भी चाहिए, काफ़ी पहले बना देना चाहिए था। खैर चलिए, एक हो जाएगा बेगूसराय, इसका आंसर हो जाएगा। गुणवत्तापूर्वक मातृत्व देखभाल के लिए पूर्वी भारत के पहले कौशल संवर्धन केंद्र की शुरुआत कहाँ पर की गई है? तो पटना में किया गया है, ए आंसर हो जाएगा। विद्युत मंत्रालय द्वारा जारी आंकड़ों के अनुसार प्लांट लोड फैक्टर के आधार पर बिहार के किस एनटीपीसी को बिहार पहला, देश में दसवां स्थान प्राप्त हुआ है? तो कांटी थर्मल पावर प्लांट, ये मुजफ्फरपुर में है, मुजफ्फरपुर हाईवे पर आपको स्थित दिखेगा, तो इसी को ये दर्जा प्राप्त हुआ, स्थान प्राप्त हुआ है। जून 2023 से बर्लिन जर्मनी में होने वाले स्पेशल ओलंपिक्स जून 2023 में हुआ है। वर्ल्ड समर गेम्स में भारत का प्रतिनिधित्व करने के लिए बिहार के किस खिलाड़ी का चयन किया गया था? ये किया गया था ए और बी दोनों, गजेंद्र कुमार और सिंटू कुमार को। पेरिस ओलंपिक के लिए हमारा नेतृत्व कौन करेंगे झंडारोहण का? तो वो करेंगे नीरज चोपड़ा, नीरज चोपड़ा जी करेंगे। कल आपको पता ही होगा प्रधानमंत्री जी ओलंपिक में जाने वाली टीम से मिले भी हैं। इसका आंसर डी हो जाएगा।
किस देश में आयोजित पैरा बैडमिंटन टूर्नामेंट में बिहार के खिलाड़ी प्रमोद भगत ने दो स्वर्ण पदक जीता था? ये थाईलैंड में आयोजित किया गया था पिछले साल। नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल ने ठोस और तरल कचरे का वैज्ञानिक रूप से प्रबंधन करने में असफल रहे। बिहार सरकार पर चार हज़ार करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया था। ये मैंने न्यूज़पेपर discussion में आपको करवाया था। चार हज़ार करोड़ का जुर्माना लगाया था बिहार सरकार पर। बिहार के ज़िले में अडानी ग्रुप ने चौदह सौ करोड़ रुपए के निवेश के साथ सीमेंट फैक्ट्री स्थापित करेगा। तो नवादा में करेगा, नवादा में करेगा, नवादा ज़िले में करेगा। दक्षिणी बिहार में ही ऑब्वियसली हो सकता है क्योंकि वहीं पर पठारी प्रदेश है। तो अडानी ग्रुप नवादा में सीमेंट फैक्ट्री स्थापित करेगी। इसके लिए उसने निवेश भी कर दिया। बिहार के भूतपूर्व उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव ने मेडिकल कॉलेज अस्पतालों में सुधार के लिए किस मिशन को लॉन्च किया है? 260 का आंसर क्या हो जाएगा? मिशन परिवर्तन को लॉन्च किया गया। वेरी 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 इंपॉर्टेंट, याद रखिएगा इसको, ये सब पूछा जाता है। दिल्ली में आयोजित छियासठवें नेशनल स्कूल गेम्स दो हज़ार बाईस तेईस में बिहार मेडल टैली में किस स्थान पर रहा? तो बिहार मेडल टैली में चौदहवें स्थान पर रहा है। तीसरा, तीन स्वर्ण पदक और तेरह पदक जीते थे कुल बिहार ने, सोलहवें स्थान पर रहा है। एक मिनट जी, इस तरह से बिहार टैली में उनका स्थान सोलह अंकों के साथ चौदहवां रहा है। बिहार का स्थान चौदहवां था, अंक उसको सोलह प्राप्त हुए हैं। ओके, दिल्ली में आयोजित हुआ था नेशनल स्कूल गेम्स। नए साल में बिहार सरकार गरीब परिवारों को कितनी कितनी बकरियां देगी? तो ये देगी तीन तीन बकरियां देगी, यह मत याद रखिएगा, बकवास सवाल था ये। हेल्थ केयर ड्रोन का परीक्षण करने वाला देश का पहला संस्थान कौन सा है? हेल्थ केयर ड्रोन का परीक्षण किया गया है, तो ये किया गया है एम्स पटना के द्वारा। नवंबर दो हज़ार तेईस में शुरू की गई पटना स्वच्छता लीग का मुख्य उद्देश्य क्या है? तो पटना को गार्बेज फ्री सिटी बनाना इसका मुख्य उद्देश्य रखा गया था। नवंबर दो हज़ार तेईस का है, जरूर ध्यान रखिएगा इसको। केंद्रीय वित्त मंत्री ने केंद्रीय बजट तेईस चौबीस में बिहार में कितने नर्सिंग कॉलेज खोलने की घोषणा की थी? तो इसका आंसर हो जाएगा ए, तीन नर्सिंग कॉलेज खोलने की घोषणा की थी। बेतिया, मधेपुरा और पूर्णिया, तो चंपारण में हो गया, मधेपुरा में हो गया, पूर्णिया में हो गया। ओके, अगला देखिए क्या है, बिहार के एकलव्य खेल स्कूल के परामर्शी के रूप में किसका चयन किया गया है? तो एकलव्य खेल स्कूल में परामर्शी के रूप में किसका चयन किया गया है? दो सौ छियासठ का आंसर हो जाएगा बी, भारतीय हॉकी टीम के पूर्व कप्तान प्रशिक्षक ओलंपिक ओलंपियन बी भास्करन बिहार के एकलव्य खेल स्कूल में परामर्शदाता होंगे। बिहार कितने शिक्षकों को राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार दो हज़ार तेईस से नवाजा गया था? तो बिहार के तीन शिक्षकों को नवाजा गया था, अनिल कुमार सिंह, द्विजेंद्र कुमार सुमन और गुड्डी। ये तीन शिक्षक हैं, इनको सम्मानित किया गया था राष्ट्रपति महोदया के द्वारा। बिहार कितने शिक्षकों को राजकीय शिक्षक पुरस्कार दो हज़ार तेईस से पुरस्कृत किया गया है? तो बीस शिक्षकों को किया गया है। जल संचय के लिए पटना में कितने चेक डैम बनाए जाएंगे? बकवास सवाल, इक्कीस डैम बनाए जाएंगे।
बिहार कितने किसानों को राष्ट्रपति द्वारा अलग अलग फसलों के पौधों की किस्मों को संरक्षित करने के लिए पुरस्कृत किया गया है? तो चार, बिहार के चार किसानों को पुरस्कृत किया गया है। दिलीप कुमार, अर्जुन सिंह, अर्जुन मंडल, सत्यदेव सिंह इनका नाम है। याद रखना है क्या? कतई नहीं याद रखना है। बिहार के इस खिलाड़ी ने बर्लिन, जर्मनी में आयोजित special Olympics world summer games में भारत के लिए रजत पदक जीता है। वेरी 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 इंपॉर्टेंट। ये जीता है गजेंद्र कुमार ने। ए आंसर हो जाएगा इसका। पुणे के छत्रपति शिवाजी स्टेडियम में आयोजित राष्ट्रीय जूनियर रग्बी चैंपियनशिप में बिहार ने किस राज्य को हराकर खिताब जीता? तो बिहार ने राजस्थान को हराया था पिछले साल। बिहार किस स्थान पर ब्राजील का प्रसिद्ध ब्राजीलिया आर्किटेक्ट का प्रदर्शनी आयोजित किया गया है? तो दो सौ तिहत्तर के आंसर क्या हो जाएगा? ये बिहार संग्रहालय, बिहार म्यूजियम पटना में इसको आयोजित किया गया था पिछले साल। बाईस जुलाई दो हज़ार तेईस को संजय गांधी जैविक उद्यान पटना जू का कौन सा स्थापना दिवस मनाया गया था? नहीं पूछेगा कभी भी, पचासवां स्थापना दिवस मनाया गया था। जी ट्वेंटी की बैठक के दौरान मिथिला पेंटिंग की लाइव डेमो देने के लिए बिहार के किस कलाकार का चयन किया गया है? तो इनमें से कोई नहीं हो जाएगा, क्योंकि देखिए दिल्ली स्थित प्रगति मैदान में आयोजित जी ट्वेंटी के लिए, ये याद रखिएगा, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है आपके लिए। पिछले साल सितंबर में जी ट्वेंटी का आयोजन हुआ और तीस सितंबर को आपका एग्जाम था, इसलिए नहीं पूछा गया जी ट्वेंटी से ज़्यादा सवाल, उस आयोजन से नहीं पूछा गया। आयोजन से पहले जी ट्वेंटी से आपसे पूछा गया था, लेकिन आयोजन से आपसे नहीं पूछा गया है, तो आयोजन से आप पूछ सकता है। प्रगति मैदान में आयोजित जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन मधुबनी पेंटिंग का जीवंत निर्माण और प्रदर्शनी करने के लिए सिमरी भूतनाथ चौक मधुबनी निवासी मधुबनी पेंटिंग के सिद्धार्थ कलाकार सिद्धरथ कलाकार ममता झा का चयन किया गया था। ममता झा इनका नाम है, जरूर ध्यान रखिएगा, जरूर ध्यान रखिएगा, इनका नाम केवल ध्यान रखिएगा, जगह वगह मत ध्यान में रखिएगा। मधुबनी जिले के निवासी हैं, ये ध्यान रख सकते हैं। कजाकिस्तान का अस्ताना में आयोजित यहाँ पर अभी कौन सा चीज़ का आयोजन हो रहा है? यहाँ पर एस सी ओ का आयोजन हो चुका है। एशियन सैम्ब्रो दो हज़ार तेईस प्रतियोगिता में बिहार के किस जिले का अभिलाषा कुमारी ने दो कांस्य पदक जीते हैं? ये भागलपुर की रहने वाली है, इन्होंने दो कांस्य पदक जीता था वहाँ। किनके द्वारा लिखित पुस्तक नालंदा का विमोचन किया गया? तो अभय के के द्वारा लिखा गया है, अभय कुमार के द्वारा लिखा गया। राजनयिक अभय के नाम है इनका। जून दो हज़ार तेईस में जारी राष्ट्रीय संस्थान रैंकिंग फ्रेमवर्क, जो नेशनल इंस्टीट्यूशन फ्रेमवर्क जारी किया जाता है रैंकिंग, भारत की टॉप हंड्रेड यूनिवर्सिटी बिहार की कितनी यूनिवर्सिटी शामिल है? एक भी नहीं शामिल है। ये तो मुझे पहले से पता था, ये तो आप कॉन्फिडेंट पूर्वक मार सकते हैं कि एक भी यूनिवर्सिटी हमारी कैसे हो सकती है। जून दो हज़ार तेईस से राष्ट्रीय संस्थान रैंकिंग फ्रेमवर्क द्वारा बिहार के टॉप हंड्रेड विश्वविद्यालय बिहार का कोई विश्वविद्यालय शामिल नहीं है। हालांकि ओवरऑल रैंक कैटेगरी में टॉप हंड्रेड ऑफ आईआईटी पटना छियासठवें स्थान प्राप्त किया है। यह टॉप हंड्रेड बिहार से केवल एकमात्र संस्थान है आईआईटी पटना। बिहार के कॉलेज यूनिवर्सिटी कब से टॉप हंड्रेड में आने लग गए गुरु? वहाँ तो चार साल में एग्ज़ाम ले ले, बैचलर डिग्री दे दे, वही काफ़ी है। दस दस साल है बैचलर डिग्री मिलता है। जयप्रकाश नारायण जी के नाम पर कॉलेज यूनिवर्सिटीज़ है।
और काम एक सही से करते नहीं हैं, है ना। और बिहार के बच्चे इतने होशियार, इतने होशियार कि कोई एक आवाज़ तक नहीं उठाता, झेलते रहते हैं उसको, पाँच पाँच साल तक डिग्री नहीं आती, इग्नोर करके कोचिंग में बैठे रहते हैं, तैयारी करते रहते हैं। भाई दिल्ली के किसी विश्वविद्यालय में या किसी अच्छी यूनिवर्सिटी में अगर एग्ज़ाम का लेट हो जाता है, सेशन लेट हो जाता है ना, बच्चे ईंट से ईंट बजा कर रख देते हैं, ठीक है। तो डरपोक होते हैं और कुछ नहीं होता है। हम लोग, आपकी यूनिवर्सिटी पाँच पाँच साल में डिग्री नहीं देती और आप कुछ नहीं कर पाते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, सच्चाई कभी कभी सुनना चाहिए मुंह पर। जून 2023 में बिहार के किस जिले की कवयित्री और मैथिली लोक गायिका सोनी चौधरी को बिहार रत्न सम्मान से सम्मानित किया गया है? तो ये दरभंगा के रहने वाली हैं। ए आंसर हो जाएगा इसका, ए आंसर हो जाएगा। एक सिस्टमेटिक वे से बिहार की यूनिवर्सिटीज़ को ख़त्म कर दिया गया है, युवाओं को धकेल दिया जाता है अंधेरा में। आप ही के लिए बोल रहा हूँ, सोचिए किसी यूनिवर्सिटी से आप बैचलर डिग्री करने गए, पाँच साल, छः साल, सात साल तक आपको डिग्री नहीं मिल रहा है, उम्र निकल रही कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन के फॉर्म भरने का, एग्ज़ाम आ रहे हैं जा रहे हैं, आप भर नहीं सकते क्योंकि आपकी डिग्री अटकी पड़ी है, है ना। कितनी बड़ी अपराध है ये चीज़, अपराध है। जो झेलते हैं चुपचाप वो भी अपराधी हैं, और जो ये काम करते हैं वो तो हैं ही अपराधी, है ना। पटना यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर्स नहीं हैं, जो कभी देश में सबसे शानदार यूनिवर्सिटी हुआ करता था, पटना यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर्स नहीं हैं, खाली पड़े हुए हैं पद, कोई भरने वाला नहीं है। बाकी यूनिवर्सिटी की तो बात ही मत कीजिए, है ना। अगला सवाल देखिए क्या है। अगला सवाल है कि जून 2023 में, चलिए सवाल पर आ जाते हैं। जून 2023 में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने बिहार का हरित आवरण क्षेत्र कम से कम कितना प्रतिशत करने का लक्ष्य निर्धारित किया है? सत्रह परसेंट रखने का लक्ष्य निर्धारित किया गया है। ए आंसर हो जाएगा। ये याद में रखिएगा, कई बार पूछ लिया जाता है। बिहार के ज़िले में कम पानी से मोटे अनाज के लिए पान की खेती के लिए सेंटर ऑफ एक्सीलेंस का निर्माण किया जाएगा। ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट सवाल हुआ, जरूर ध्यान में रखिएगा इसको। इसका आंसर हो जाएगा ए, गया वैशाली में किया गया है। ओके, बिहार सरकार कितने घन मीटर से ऊपर भूजल के इस्तेमाल पर अनापत्ति प्रमाण पत्र एनओसी लेना अनिवार्य कर दिया है? तो 20 घन मीटर। ओके, 20 घन मीटर। भौम जल का बहुत ज़्यादा दोहन होता है बिहार में, इसलिए इस तरह का चीज़ किया गया है। मई 2023 में एक रिपोर्ट के अनुसार बिहार में मनरेगा के तहत मजदूरों को काम देने के संदर्भ में कौन सा मिलान सही है? तो सभी सही है। पहले स्थान पर जमुई है, दूसरे पर खगड़िया, तीसरे पटना का नाम आता है। अभी कुछ देर पहले ऊपर भी हमने ये फैक्ट किया था। बिहार के ज़िले में इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल का तीसरा संस्करण आयोजित किया गया, ये छपरा सारण में किया गया था। इसका आंसर ए हो जाएगा, छपरा में किया गया है। बिहार मेगा फूड एक्सपो 2023 का आयोजन कहाँ पर किया गया है? तो ये पटना में किया गया, बी आंसर हो जाएगा।
बिहार सरकार ने किस जिले में एम्स के निर्माण के 150 एकड़ भूमि के प्रस्ताव की मंजूरी दी है? किस जिले में एम्स का निर्माण किया जाएगा ये तो पता ही होगा आपको, निर्माण हो भी गया था, मोदी जी ने बोल दिया था हो गया है, दरभंगा में किया गया है। डी आंसर हो जाएगा, कहीं कुछ नहीं हुआ है, अभी ज़मीन अमीन की बात चल रही है, इसका आंसर डी हो जाएगा। जल शक्ति मंत्रालय का हालिया रिपोर्ट के अनुसार बिहार में कितने फीसदी जल स्रोत सूखे और अतिक्रमण की चपेट में हैं? तो 49.8% जो जिले हैं, 49.8% जो हैं वो आपके सूखे से ग्रस्त हैं। जल स्रोत, जल स्रोत जो है वो सूखा से ग्रस्त हैं। बिहार भारत के इतिहास में पहली बार केंद्र सरकार ने देश भर जल स्रोतों की गणना की है, ये भी ध्यान रखिएगा। बिहार में कुल पैंतालीस हज़ार सात सौ तिरानवे जल स्रोतों की गणना की गई। जल के स्रोत हैं बिहार में, तालाब, झरने, झील, नदियाँ, ये सब। इनमें से तैंतालीस हज़ार आठ सौ इकतीस यानी पंचानवे सात परसेंट ग्रामीण क्षेत्रों में हैं और शहरी क्षेत्र में मात्र चार दशमलव तीन परसेंट हैं। जल के स्रोत बिहार में कुल जल क्षेत्रों का उनचालीस से दो परसेंट स्वामित्व निजी हाथों में है। बिहार के 49.8% जल स्रोत सूखे अतिक्रमण की चपेट में है। फार्मेसी प्रैक्टिस रेगुलेशन 2015 लागू करने वाला बिहार देश का कौन सा राज्य है? तो बिहार देश का चौथा राज्य है। ए उत्तर इसका हो जाएगा। कर्नाटक, केरल, केरल, कर्नाटक, दिल्ली के बाद यह बिहार ने लागू किया है, इसको ध्यान में रख सकते हैं आप लोग। और फार्मेसी प्रैक्टिस रेगुलेशन लागू होने से फार्मेसी निर्देशालय के गठन का रास्ता साफ हो जाएगा। फार्मा क्लिनिक खोलने का प्रावधान है, इसमें फार्मासिस्ट दवा दुकान संबंधित मरीजों को काउंसलिंग कर निर्धारित शुल्क ले सकते हैं। बिहार के किस जिले की बेटी टीना झा सौंदर्य प्रतियोगिता मिसेज इंटरनेशनल अमेरिका 2023 में फर्स्ट रनर अप रही हैं? रनर अप रही हैं ये। 289 का आंसर हो जाएगा सी, अररिया जिले की निवासी हैं ये। और बिहार के जिले में थावे फेस्टिवल आयोजित किया गया है तो गोपालगंज में किया गया है। डी आंसर हो जाएगा। थावे दुर्गा मंदिर के प्रति आकर्षण बढ़ाने के उद्देश्य से आयोजित किया गया था। अगला है एक रिपोर्ट के अनुसार ग्रामीण क्षेत्रों में शुद्ध पेयजल उपलब्ध कराने वाले बिहार के किस जिले को देश भर पहला स्थान मिला है? तो समस्तीपुर जिले को मिला है, समस्तीपुर जिले को मिला है। बिहार के किन दो शहरों के बीच 40 साल बाद पुनः पैसेंजर जहाज चलाने की घोषणा की गई है? तो पटना भागलपुर के बीच में पैसेंजर जहाज चलाया। 40 साल बाद एक बार फिर पटना भागलपुर पैसेंजर जहाज चलेगा। इसके लिए भारतीय अंतर्देशीय जलमार्ग प्राधिकरण से जहाज परिचालन की अनुमति मांगी गई है। पटना में बैठेंगे पनिया जहाज पर और भागलपुर में उतर जाएंगे आप, ठीक है, पनिया के जहाज से। अगला सवाल देखिए क्या है कि भारतीय दूरसंचार नियामक प्राधिकरण ट्राई द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार बिहार में दूरसंचार घनत्व कितना परसेंट है? तो पचपन दशमलव दो तीन परसेंट है और इसी पर आधारित आपका मेंस में सवाल पूछा गया था। पचपन दशमलव दो तीन परसेंट दूरसंचार घनत्व है, यानी कि फोन, इंटरनेट, इन सब का घनत्व पूछ रहा है, डेंसिटी। ओके, दिल्ली का दूरसंचार घनत्व दो सौ तिहत्तर दशमलव छः सात परसेंट है, देश में सबसे ऊपर है। अगर राष्ट्रीय औसत की बात करें तो यह आंकड़ा चौरासी दशमलव पाँच परसेंट है। बिहार काफ़ी ज़्यादा पिछड़ा हुआ है इस मामले में। स्वच्छ सुजल शक्ति अभियान 2023 किसे सम्मानित किया गया? तो ये बबीता गुप्ता को सम्मानित किया गया था स्वच्छ सुजल शक्ति अभियान से।
सम्मान से। बिहार पर्यटन विभाग का ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया है? तो मैथिली ठाकुर को बनाया गया पर्यटन विभाग का ब्रांड एम्बेसडर। पर्यटन विभाग जिंदाबाद। 22 मार्च 2023 के अवसर पर सरकार ने इसकी घोषणा की। पर्यटन विभाग के ब्रांड एम्बेसडर ने पहले मैथिली ठाकुर बिहार खादी व हैंडीक्राफ्ट की ब्रांड एम्बेसडर 2022 में बनाई गई थी। अब उनको पर्यटन विभाग का भी ब्रांड एम्बेसडर बना दिया गया है मैथिली ठाकुर को। और भी बड़े लोग थे, किसी भी एक को बना देना चाहिए था। अभी तो ये छोटी है, चर्चित हैं, लेकिन अमिताभ बच्चन जी ने गुजरात के ब्रांड एम्बेसडर जब किया था वहाँ के पर्यटन का, तो वो बिल्कुल बदल गया था। तो इम्पैक्ट डालना है तो थोड़ा सा अधिक इम्पैक्ट वाले इंसान को आप रख सकते हैं। ये भी अच्छी हैं, लेकिन इनसे ज़्यादा इम्पैक्ट वाले इंसानों को आपको रखना चाहिए था, क्योंकि बिहार का पर्यटन बहुत कमज़ोर है, उसको बढ़ाने के लिए। खैर आ जाइए, याद रखने के लिए याद रखिएगा मैथिली ठाकुर जी का नाम अच्छा गाती हैं। जैविक विधि से लीची की खेती करने वाली बिहार राज्य के कितने किसानों को जियो टैग दिया जाएगा? दिया जाएगा बाई दो सौ किसानों को दिया जाएगा। फरवरी दो हज़ार तेईस की रैंकिंग अनुसार बिहार औद्योगिक विकास की समीक्षा में कौन सा जिला शीर्ष पर रहा है? तो शिवहर जिला शीर्ष पर रहा है, डी उत्तर हो जाएगा इसका। देखिए यहाँ पर क्या है कि दूसरे, तीसरे या चौथे स्थान पर क्रमशः नालंदा दूसरा, समस्तीपुर तीसरा, मुंगेर चौथे स्थान पर रहा है। विक्रमशिला महोत्सव दो हज़ार तेईस का आयोजन कहाँ पर किया गया? भागलपुर में किया गया, डी उत्तर हो जाएगा इसका। अठारहवें नेशनल यूथ एथलेटिक्स चैंपियनशिप दो हज़ार तेईस में बिहार के किस खिलाड़ी ने ट्रिपल जंप प्रतिस्पर्धा में कांस्य पदक जीता है? तो ये सन्नी राज ने जीता है, बी उत्तर इसका हो जाएगा। 300 आंसर पर आ गए, 300 सवाल पर किस स्थान पर 28 फरवरी से 1 मार्च 2023 तक दो दिवसीय बाजरा महोत्सव आयोजित किया जाएगा? तो ये भोजपुर बिहार में किया गया, भोजपुर बिहार में किया गया है। बिहार के जिले में इक्यावन शक्तिपीठ धाम महामंदिर का निर्माण किया जाएगा, तो ये पटना जिले में किया जाएगा। बहुत ही शानदार सा प्रयास पटना जिले में दादूपुर गांव में पटना औरंगाबाद एन एच एक सौ उनतीस, एक सौ उनचालीस पर इक्यावन शक्तिपीठ धाम मंदिर बनाकर निर्णय लिया गया है। यह मंदिर विश्व में प्रथम कलश महामंदिर भी होगा। चलिए बहुत अच्छी बात है। और अगला भी इसका फैक्ट देखिए शानदार है। देश का पहला मंदिर होगा जो इक्यावन महिला सदस्यों द्वारा संचालित होगा। यहाँ के मुख्य पुजारिन भी महिला ही होंगी। माता सती के इक्यावन अंगों से बनी इक्यावन शक्तिपीठ की मिट्टी, अग्नि और जल को भारत के विभिन्न राज्यों से अतिरिक्त नेपाल, बांग्लादेश, पाकिस्तान, श्रीलंका, तिब्बत से लाकर महाबोधि महामंदिर की स्थापना की जाएगी। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, बिहार के कल्चरल रूप से समृद्ध बनाने का शानदार प्रयास। बिहार के जिले में विश्व का सबसे बड़ा शिवलिंग स्थापित किया जाएगा तो पूर्वी चंपारण में किया जा रहा है। पूर्वी चंपारण विश्व के सबसे बड़े बौद्ध स्तूप के बौद्ध स्तूप के बाद पूर्वी चंपारण केसरिया में विश्व के सबसे बड़े शिवलिंग की स्थापना की जा रही है। निर्माणाधीन विराट रामायण मंदिर पर दुनिया का सबसे बड़ा शिवलिंग स्थापित किया जाएगा। वेरी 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 इंपॉर्टेंट, पूर्वी चंपारण, पूर्वी चंपारण। आगे बढ़ें, बिहार कृषि विश्वविद्यालय का नया कुलपति किसे बनाया गया? तो ये डॉक्टर दुनिया राम सिंह को बनाया गया, डॉक्टर दुनिया राम सिंह।
बड़ा सुंदर इनका नाम है। बिहार कृषि विश्वविद्यालय सबौर अच्छा विश्वविद्यालय है, कि यकीन मानिए एग्रीकल्चर के शानदार विश्वविद्यालय हैं ये सबौर, है ना। तो अगला देखिए क्या है, बहुत अच्छे अच्छे रिसर्च भी इन्होंने किए हैं, कई सारे उत्पादों को भी इन्होंने बनाया है, तो ये शानदार है। चर्चित पुस्तक प्रयोग धर्मी विकास शिल्प किससे संबंधित है? कि नीतीश कुमार से संबंधित है, नीतीश कुमार से संबंधित है। इसके संपादन किसने किया है? तो कुमार वरुण ने किया है, ये भी ध्यान रखिए। वाणी प्रकाशन द्वारा प्रकाशित किया गया है। स्वतंत्रता दिवस 2023 के अवसर पर गांधी मैदान पटना में निकाली गई झांकी में किस विभाग के झांकी को पहला स्थान मिला था? कृषि विभाग को मिला था, मत याद रखिएगा। बिहार के जिले में राज्य के चौथे एयरपोर्ट का निर्माण किया जा रहा है। पूर्णिया, किशनगंज, कटिहार, मुंगेर। तो 306 का आंसर क्या हो जाएगा? पूर्णिया में किया जा रहा है। इससे पहले कहाँ कहाँ पर है? तो पटना में, गया में और दरभंगा में है, तीन जगहों पर है। अगला कहाँ पर होगा? पूर्णिया में होगा। नारी सुरक्षा को विशेष रूप से ध्यान में रखकर बिहार के छात्रों द्वारा बनाया गया ऐप कौन सा है? तो रक्षक ऐप है, रक्षक ऐप है। देखिए क्या है, इसे विशेषकर महिलाओं और छात्राओं को ध्यान रखते हुए पटना ए एन कॉलेज के छात्रों द्वारा बनाया गया शानदार। थोड़ा सा एफर्ट अगर बिहार सरकार लगाएगी ना, बिहार के स्टूडेंट में बहुत पोटेंशियल होता है। अच्छे कॉलेज बनाइए, अच्छी यूनिवर्सिटीज़ बनाइए, रेगुलर कर दीजिए, कम से कम पढ़ाई शुरू करवा दीजिए, इतना तो कर सकते हैं ना। यूनिवर्सिटी रेगुलर हो, उसमें रेगुलर लेक्चर हो। लेक्चर का अभाव के कारण बच्चे बैचलर डिग्री कर जाते, उनको निबंध लिखना नहीं आता, सही आंसर लिखना नहीं आता, क्योंकि सोच नहीं डेवलप होता हो पाती है। तो ये थोड़ा सा प्रयास किया, बच्चों ने ऐप बना कर दिखा दिया, है ना। तो इस तरह से कर सकते हैं, एफर्ट तो लगाए सरकार। ऐप के जरिए पहले से सेव किए गए नंबरों पर केवल फ़ोन के वॉल्यूम बटन को दबाकर कॉल किया जा सकता है। इमरजेंसी की स्थिति में फ़ोन के वॉल्यूम बटन को दबाकर जो पहले से सेव करके नंबर रखेगा उस पर अपने आप कॉल लग जाएगा। साथ ही मोबाइल को आ, हिला के भी तीन परियोजनाओं को अलर्ट का मैसेज और लोकेशन भेज सकते हैं। अगर मोबाइल को आप थोड़ा सा आ, सेक भी कर देंगे तो पहुंच जाएगा अलर्ट मैसेज। ओके, बिहार किस व्यक्ति को अमेरिका के कैलिफोर्निया में 2023 में हैंसेन लीडरशिप प्रोग्राम के लिए दुनिया के 20 युवाओं को चुना गया है? तो ये गौतम कुमार को चुना गया है। इसका आंसर ये हो जाएगा। भारत सरकार ने स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण के तहत की जिले के इस्माइलपुर प्रखंड को बिहार का पहला ओडीएफ प्लस, ओडीएफ प्लस, और ध्यान से सुनिए, ODF plus plus, ODF plus में होता है खुले में शौच से मुक्त, ओडीएफ प्लस प्लस में होता है खुले में शौच से मुक्त, खुले में मूत्र से भी मुक्त, और उसके साथ में वेस्ट मैनेजमेंट भी होता है ओडीएफ प्लस प्लस में। स्वच्छ भारत अभियान के तहत में ये सब अलग अलग कैटेगरी है, ये आपको पता होने चाहिए। पीटी एग्जामिनेशन में पूछा जा सकता है गुरु, तो पढ़ लेना इसको। तो भारत सरकार को ओडीएफ प्लस किसको घोषित किया गया था? प्रखंड, ब्लॉक, ब्लॉक किसको घोषित किया गया था? भागलपुर में किया गया था। भागलपुर का इस्माइलपुर जो ब्लॉक है उसको किया गया था। इस्माइलपुर को कोई देख रहे हो तो ज़रूर बताइएगा। ओडीएफ प्लस इंगित करता है कि इस्माइलपुर प्रखंड में खुले से शौच मुक्त होने के साथ साथ ठोस और तरल अपशिष्ट प्रबंधन के सिस्टम भी मौजूद हैं। ठोस और तरल के लिए वेस्ट मैनेजमेंट भी वहाँ पर अब मौजूद है, और ये ध्यान रखिएगा ओडीएफ प्लस का। भारत सरकार ने बिहार के किस महत्वपूर्ण ऐतिहासिक पर्यटन स्थल को 2023 में बेस्ट हेरिटेज अवार्ड प्रदान किया है? तो ए और बी दोनों, नालंदा और राजगीर दोनों को प्रदान किया गया है।
देखिए क्या है कि नालंदा राजगीर को भारत सरकार द्वारा बेस्ट हेरिटेज अवार्ड से नवाजा गया है। प्रधानमंत्री उस समय कौन थे? तो अर्जुन राम मेघवाल थे, उस समय थे, उस समय थे जब किया गया था। तो खेलो इंडिया के तहत बिहार के कितने जिलों में खेलो इंडिया सेंटर खोला जाएगा? तो तैंतीस जिलों में खोला जाएगा। Very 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 important. Bihar के ज़िले के बाबरचक गांव में राज्य का पहला स्मार्ट विलेज विकसित किया जा रहा है, बांका जिले में विकसित किया जा रहा है। सी आंसर इसका हो जाएगा, स्मार्ट विलेज विकसित किया जा रहा है। कोई देखे यहाँ से तो बताए जरा क्या है आपके गांव परिवर्तन हो रहा है। टीबी उन्मूलन अभियान के तहत बिहार के पांच जिलों को प्रधानमंत्री मोदी द्वारा सम्मानित किया गया। निम्न से कौन सा जिला उनमें शामिल नहीं है? तो इसमें सहरसा शामिल नहीं है, बाकी मुजफ्फरपुर, भागलपुर, समस्तीपुर, सीवान, इन सबको सम्मानित किया गया। टीबी में साठ परसेंट कमी के साथ मुजफ्फरपुर, समस्तीपुर को गोल्ड मेडल, चालीस परसेंट के साथ सीवान को सिल्वर मेडल, बीस परसेंट के साथ सारण और पूर्णिया को ब्रांड मेडल, ब्रॉन्ज मेडल प्रदान किया गया। गोल्ड, सिल्वर और ब्रॉन्ज मेडल प्रदान किया गया है इन पांचों जिलों को, मुजफ्फरपुर, समस्तीपुर, सीवान, उसके साथ सारण और पूर्णिया, ये पांच जिले हो गए। इनका नाम कृपया करके ध्यान में रखें। मोदी जी ने सम्मानित किया है और टीबी को कमी करने के लिए सम्मानित किया है, तो ये पूछा जा सकता है। हाथीपांव मरीजों को दिव्यांगता की श्रेणी में जोड़ने वाला बिहार का पहला जिला कौन सा है? तो ये पूर्णिया जिला है, बी उत्तर हो जाएगा। हाथीपांव फलेरिया जिसको बोलते हैं, इसको दिव्यांगता में जोड़ा है। केंद्रीय गृह मंत्रालय द्वारा जारी वर्ष दो हज़ार बाईस के शीर्ष पुलिस थानों बिहार के किस महिला पुलिस थानों को प्रथम तीन में जगह दिया गया? तो अरवल महिला पुलिस थाना को प्रथम तीन पुलिस स्थान में जगह दिया गया। शानदार काम किया होगा इन्होंने। मुख्यमंत्री ने चौदह जुलाई दो हज़ार तेईस को पटना पुस्तक पुस्तक पटना खोया हुआ शहर का विमोचन किया। पुस्तक का नाम क्या है? पटना खोया हुआ शहर का विमोचन किया। तो अरुण सिंह ने इस पुस्तक को लिखा है। पंद्रहवीं सदी से लेकर बीसवीं सदी तक का इतिहास है। पंद्रहवीं सदी, पंद्रहवीं सदी से लेकर बीसवीं सदी तक का इतिहास है इसमें, और शानदार रहा होगा ये बुक, तो पढ़ना चाहिए भाई क्या है। चंद्रयान तीन के सफल लॉन्चिंग में बिहार के किन प्रमुख व्यक्तियों का योगदान रहा? तो इनमें से सभी रवि कुमार, सुधांशु कुमार और अमिताभ, ये तीनों के तीनों ही शामिल थे चंद्रयान तीन के लॉन्चिंग में। ये नाम आपसे नहीं पूछा गया है। वैज्ञानिक समस्तीपुर का अमिताभ, सीतामढ़ी का रवि कुमार और गया के सुधांशु कुमार शामिल थे। एनटीपीसी संयंत्रों में कितना मेगावाट बिजली उत्पादन के साथ बिहार बिजली के क्षेत्र में आत्मनिर्भर हो गया है? तो छः हज़ार नौ सौ तैंतालीस मेगावाट का उत्पादन किया गया है। साठ प्रतिशत यानी तीन सौ छियानवे मेगावाट के अतिरिक्त बिजली की आपूर्ति गृह राज्य बिहार को होने लगी है। अब बिहार एनटीपीसी संयंत्रों से दो छः हज़ार नौ सौ तैंतालीस मेगावाट हो गया बिजली का आवंटन, और बिहार को चाहिए छः हज़ार सात सौ मेगावाट, यानी कि हम आत्मनिर्भर बिहार बन चुके हैं बिजली के मामले में। छः सौ तीन सौ उन्नीस सवाल है कि बिहार बायोफ्यूल उत्पादन प्रोत्साहन नीति दो हज़ार तेईस के तहत जैव ईंधन इकाई लगाने के राज्य सरकार कितना अनुदान देगी? वेरी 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 इंपॉर्टेंट, ये नहीं पूछा गया और आपसे पूछा जाएगा जैव ईंधन इकाई लगाने के लिए कितना परसेंट देगी, तो ये पंद्रह परसेंट पाँच करोड़ रुपए तक का आपको अनुदान देगी।
और आज का आखिरी सवाल इस वीडियो का, निम्न से बिहार के किस जिले में मलमास मेला का आयोजन होता है? तो राजगीर नालंदा में यह आयोजन किया जाता है। एक बार और देख लीजिएगा, जब सारा 500 MCQ हम लोग कर लेंगे तो उसका एक बड़ा वीडियो भी हम मैं आपको उपलब्ध करवा दूंगा एक ही में जोड़ कर। Okay, thank you so much आप सभी का वीडियो देखने के लिए।